दोस्तो आज T20 World Cup का 41 मैच खेला गया और दोस्तो ये मैच पाकिस्तान और स्कॉटलैंड की टीम के बीच खेला गया था जहां इस मैच में पाकिस्तान ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया और जब इसके बाद पाकिस्तान की टीम पारी के शुरुआत करन पाकिस्तान को दूसरा जटका भी गिस ने देते तो इसके बाद बाबार आजम और मुहम्मद हाफिस ने इसके बाद स्कॉटलैंड के गेंद बाजो की जंकर क्लास लगाई जहां दोस्तों इस मैच में बाबार आजम तो काफी बैटिंग कर रहे थे तो आई दूसरी तरब मोहम्मज हाफिस भी काफी तगड़ी बैटिंग कर रहे थे ल दूसरी तरफ बावरा जब काफी शांदर बैटिंग कर रहे थे लेकिन दो स्कोर च्रिस्थ ग्रेश की गियन पर आउट हो गए थे लेकिन दोस्तों इसके बाद हमें स्योही आ 갖고 improving को मिला दोस्तों इसके बाद शोही मलिक ने तावट तोड अंदाग में बैटिंग करी और उन्होंने मात 18 गेंदों में छे चक्के और एक चौकों की मदद से चौकों रन बनाकर नोट आउट रहे थे वही आसी फली भी पांच रन बनाकर नोट आउट रहे और दोस्तों इसी के साथ पाकिस्तान की तगड़ी बल्ले बाजी की वजहा से पाकिस्तान का स्कोर भी सोबर में 189 रन तक पहुच पाया चार विकेट के नुकसान पर और वही दोस्तो इसके बाद अब स्कॉटलेंड की टीम को ये मैच जीतने के लिए 190 रन बनाने थे और वही जब दोस्तो इसके बाद स्कॉटलेंड की टीम टार्गेट का पीछा करने उत्री तो उनके शुरुआत काफी दीमी रही थी और दोस्तो इसके बाद जब पाकिस्तान की गिंद बाजियों का कमाल दिखाया तब इस स्कॉटलेंड की टीम के एक के बाद विकेट गिरने लगे और दोस्तो इसके बाद रिचा बिंटिंग ने 34 गेंदों में अपने 50 रन पूरे कर लिये थे लेकिन दोस्तों इसके बाद स्कॉट्लाइंड की टीम को आखरी 6 गेंदों में ये मैच जीतने के लिए 86 रन बनाने थे हालाकि दोस्तों स्कॉट्लाइंड की टीम 20 ओवर खेलने के बाद बस 170 रन बना पाई 6 विकेट के नुकसान पर और दोस्तों पाकिस्टान की टीम ये मैच 72 रनों के बड़े अंतर से जीती जहां दोस्तों स्कॉट्लाइंड की तरफ से रिचाब डिंटेन चोववनर मना कर नोट आउट रहे थे तो वहीं पाकिस्तान की तिरफ से सद्दाप खान ने दो विगेट जटके महीं शाइन अफ्रीदी और हर सुरूफ को भी एक एक विगेट हाथ लगी थी